Dhaakadkhabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। Dhaakadkhabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। कोर्ट संबंधित खबरों का ताज़ा Bulletin लेकर एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हो गया हूं। आज के Bulletin में नौ अहम खबरें, लेकिन खबरों की शुरुआत करने उससे पहले एक छोटी सी अपील है आपसे। क्या करें भैया, किसी राजनीतिक पार्टी की फंडिंग से तो चलते ना, ना ही किसी कारपोरेट की फंडिंग से चलते हैं, इसलिए आप लोगों की मदद से ही चलते हैं। तो छोटी सी अपील है आपसे कि अगर आप लोगों को लगता है कि स्वतंत्र पत्रकारिता के क्षेत्र में या उर्दू में कहें कि आज़ाद सहाफ़त के मैदान में dhakadkhabar अपनी ज़रा सी भी भूमिका या रोल निभा रहा है, अदा कर रहा है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके हमारी आर्थिक मदद कर सकते हैं। या दूसरा तरीका ये है कि Phone Pay पे जो नंबर दिखाई दिया जा रहा है या पेटीएम का जो नंबर है उसके ज़रिए आप लोग हमारी आर्थिक मदद कर सकते हैं। चलते हैं पहली खबर की तरफ। पहली खबर जो कमिटमेंट dhakadkhabar ने आपसे की थी उसी के अनुसार बाबरी मस्जिद तोड़ने के मामले में क्या अपडेट है वो लेकर आ जा रहा हूं आपके सामने। लेकिन वो रखने से पहले फिर बता दें, बहुत दिन दिन चूक जाते हैं, खबर आपके सामने नहीं रख पाते हैं। तो ताज़ा अपडेट इस मामले में ये है कि धर्मेंद्र सिंह गुर्जर नाम के एक शख्स की जो है बयान दर्ज कराया गया और इसी तरीके से धर्मदास का बयान दर्ज कराया गया। दोनों लोगों ने बाहर निकल के मीडिया वालों से ही कहा, साहब हमें तो राजनीतिक तौर पे फंसाया गया, हमारा तो कोई रोल ना, बाबरी मस्जिद तो किसी शायद जिन विन नहीं तोड़ दी, वो दिन के उजाले में बम लगा लगा के तोड़ी गई घंटों तक, तमाम दुनिया ने देखा है। और कहा जाता है कि भारत के इतिहास का वो काला अध्याय है जब एक धर्म स्थल को इस तरीके से तोड़ा गया। उस मामले की सुनवाई जो है लखनऊ की विशेष अदालत कर रही है। वहाँ के जज एस के यादव हैं। इकतीस अगस्त तक उनको इस पूरे मामले में फैसला सुनाना है। सुप्रीम कोर्ट के सुपरविज़न पर यह पूरा मामला चल रहा है। निकलेगा क्या, सबसे बड़ी बात वो होगी, क्योंकि पहला मुकदमा भी हमने देखा है, कोर्ट ने माना कि भाई यहाँ मस्जिद थी, यहाँ तोड़ी गई, ठीक है, यहाँ मूर्तियाँ रखी गई, सब चीज़ें मानी गई, लेकिन कहा ये ज़मीन इनको नहीं देंगे, ज़मीन तो किसी और को देंगे। तो आज जो बताया जा रहा है इस मामले में किसकी गवाही हो सकती है, लेकिन वो होगी कि नहीं होगी उसके बारे में अभी जानकारी नहीं। महंत नित्यानंद दास की गवाही हो सकती है, लेकिन वो चाहते हैं कि उनकी गवाही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए हो, लेकिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था अदालत में अभी नहीं हो पाई है। बता दें आपको, इससे पहले लाल कृष्ण आडवाणी ने भी कहा था कि वो आने जाने में जो है कासिर हैं, वो नहीं आ पाएंगे, इसलिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए उनका बयान दर्ज कराया जाए। इसके बाद जो जज हैं एस के यादव, उन्होंने एन आई सी को कहा था भैया अदालत के भीतर ना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था कर दो, जो नहीं आना चाह रहे उनका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे बयान दर्ज कराया जाएगा। बताया जा रहा है कि एक हज़ार सवाल एक गवाह से पूछे जा रहे हैं, तो दिन भर में एक का ही नंबर आवे, दूसरे का नंबर आ ही ना पाता। अगली खबर का रुख कर लेते हैं।
रोहित तिवारी की हत्या के मामले में पत्नी अपूर्वा शुक्ला को जमानत नहीं मिली है। दिल्ली हाईकोर्ट में उसने ज़मानत के लिए अपनी अर्जी लगाई थी, लेकिन उसको ज़मानत नहीं मिली है। यूपी और उत्तराखंड के पूर्व सीएम रहे हैं, नाम था उनका एनडी तिवारी, अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। एक शख्स था जिसका नाम है रोहित तिवारी, उसकी माताजी ने दावा किया कि वो एनडी तिवारी की पत्नी है और उनका बेटा जो है वो एनडी तिवारी का बेटा है। सालों तक ये मामला चलता रहा, कोर्ट में पहुंचा, कोर्ट ने जब जाके ये कहा कि अच्छा भैया डीएनए करा लेते हैं, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। उसके बाद में एनडी तिवारी ने रोहित तिवारी को अपना बेटा मान लिया। उसके बाद रोहित तिवारी की शादी हुआ अपूर्वा शुक्ला से और उसके बाद दिल्ली के घर में यानी कि जो बंगला है वहीं पे पिछले साल 14 अप्रैल को रोहित तिवारी की लाश पड़ी मिली, उनकी हत्या कर दी गई। उसके बाद उनकी पत्नी पिछले एक साल से जेल में बंद है। अब उसका कहना है कि वो जेल में गिर गई है, उसको जो है स्लिप डिस्क वाली प्रॉब्लम हो गई है, उससे परेशान है, वो अपना इलाज कराना चाहती है। उसको परमानेंट अगर बेल नहीं दी जा सकती है तो उसको अंतरिम बेल दे दी जाए कुछ दिनों के लिए, यानी कि लगभग दो महीने के लिए उसको बेल दे दी जाए, वो बाहर आना चाहती है। लेकिन अदालत ने उसको बेल देने से इनकार कर दिया। लेकिन साथ ही जेलर से कहा कि भैया जो दिल्ली का सफदरजंग हॉस्पिटल है ना, वहाँ पे ज़रा ढंग से इनका इलाज कराओ, इनको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम को आप जानते ही होंगे, पूरा नाम doctor Zafarul Islam Khan, Delhi minorities commission के चेयरमैन और इसके अलावा मिली गजट के संपादक, जो इंग्लिश का अखबार निकलता है, पत्रकारिता का लंबा अनुभव रखते हैं। उन पर आजकल बहुत सारे हमले हो रहे हैं। पहला हमला उन पर वही हुआ जब उन्होंने ट्विटर पर आभार जताया कुवैत का, तो उनके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा लिख दिया गया। पहली बार वो कोर्ट पहुंचे बारह मई को, कोर्ट ने उनको बाईस जून तक के लिए राहत दे दी। दूसरी बार वो बाईस जून को पहुंचे तो फिर कोर्ट ने उन्हें इकतीस जुलाई तक के लिए राहत दे दी, भाई उनकी गिरफ्तारी नहीं की जाएगी। लेकिन सिर्फ वही एक मामला नहीं है उनकी जान को, उनकी जान को दूसरा मामला भी है जी, वो भी हाई कोर्ट में दाखिल किया गया। कहा गया है कि उनको जो चेयरमैन नियुक्त किया गया, उनको जो चेयरमैन बनाया गया वो गलत है, क्योंकि जो दिल्ली सरकार है उसके पास ऐसा कोई अधिकार ही नहीं है, वो ऐसा कर नहीं सकती है। चीफ जस्टिस डीएन पटेल की कोर्ट के सामने मामला पहुंचा और उनके साथ प्रतीक जालान है, वो इस पूरे मामले को सुन रहे हैं। दो हफ्ते के लिए दिल्ली सरकार से जवाब तलब किया गया था। दो हफ्ते बाद दिल्ली सरकार कल पहुंची, उसने कहा साहब हमारे पास कर्मचारी तो हैं नहीं, आप कह रहे हो इन पर कार्रवाई कर दो, ये कर दो, वो कर दो, अभी हम नहीं कर सकते इस स्थिति में, और कोरोना के चलते अभी हम इन चीज़ों पे फोकस भी नहीं रखना चाहते हैं। जिस पर कोर्ट ने कहा अच्छा भाई ठीक है, जब तुम्हारे पास आ, नहीं है अभी कोई व्यवस्था तो हम भी सुनवाई को टाल देते हैं। तो तीस जुलाई तक ये सुनवाई को टाल दिया गया है कि डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान पर कार्रवाई होगी कि नहीं होगी, और दिल्ली सरकार पर भी कोई एक्शन लिया जाएगा कि नहीं लिया जाएगा, क्योंकि पिटिशनर ने दिल्ली सरकार की भूमिका पर भी सवाल खड़े किए हैं।
दिल्ली सरकार के स्टैंडिंग जो काउंसिल हैं उन्होंने तमाम चीज़ें वहाँ रखी, जिसके बाद अदालत ने 30 जुलाई तक इस सुनवाई को टाल दिया, यानी कि 30 जुलाई तक सुनवाई टल गई, 31 जुलाई तक उनकी तमाम गिरफ्तारी पर रोक है। हालांकि वो अलग कोर्ट ने, हाई कोर्ट की बेंच ने वो फैसला दे रखा है। अब बात कर लेते हैं पिटिशनर को लेके। पिटिशनर का कहना है कि दिल्ली विधानसभा के पास दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग एक्ट लागू करने का जो है वो अधिकार नहीं है, शक्तियाँ नहीं है। अब जब अधिकार ही नहीं है आयोग गठित करने का, तो आयोग के जो अध्यक्ष बना दिए, सदस्य बना दिए, उनका तो कोई मतलब ही नहीं बनता, उनके नियुक्ति का तो, उनके अपॉइंटमेंट का तो कोई मतलब ही नहीं बनता, वो तो सिरे से ही खारिज हो जाते हैं। इसलिए इस पूरे मामले में कार्रवाई करे जांच करने के बाद कोर्ट, और कोर्ट ने दो हफ्ते के बाद जवाब मांगा था, ये लोग दो हफ्ते बाद आ गए हैं, अब कोर्ट को इसमें सुनवाई करें, लेकिन कोर्ट ने सुनवाई करने से इनकार किया, फिलहाल उसको टाल दिया। और इस मामले में ये लोग क्या कहते हैं वो थोड़ा समझ लीजिए इस बात को ऐसे कि तीन साल से डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान चेयरमैन हैं, तब से ऐसी पिटीशन क्यों लागू नहीं की गई, दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर दाखिल क्यों नहीं की गई, तब से ऐसे सवाल क्यों नहीं उठाए गए। अभी विक्रम गहलोत नाम के एक शख्स हैं जिनकी ओर से पिटीशन दाखिल की गई है। बता दें जब उनके खिलाफ ये मामला आया था तो तीस अप्रैल को राज्यपाल ने भी एक लेटर के ज़रिए लिख दिया था कि केजरीवाल सरकार इनके खिलाफ एक्शन ले, लेकिन केजरीवाल सरकार ने फ़िलहाल कोरोना की आड़ लेकर इनके खिलाफ कोई एक्शन लेने से इनकार किया। बता दें आपको इस मामले में अपना जवाब दाखिल कर चुके हैं डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान, और जो स्टैंडिंग काउंसिल है दिल्ली सरकार के, उनका कहना है कि उनके जवाब पे जो हमारा कानूनी विभाग है वो विचार कर रहा है कि उस पर क्या एक्शन लेना है। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। अगली खबर यूपी से आपके सामने रख रहा हूं, और यूपी का मामला है तो खबर भी धांसू होनी चाहिए जी, हल्की फुल्की खबर तो है नहीं। आदित्यनाथ योगी सीएम है, धांसू सीएम है जी, दमदार सीएम है। उनके दौर में क्या हो रहा है वो थोड़ा सा देख लिए। और ये एक ज़िला पड़ता है यहाँ, यहाँ पे एडीजे फर्स्ट और एडीजे सेकंड, ठीक है, वो कोर्ट की तरफ जा रहे हैं। सुबह सुबह का समय, सोमवार की खबर बताई जा रही है। अचानक पीछे के शीशे टूट जाते हैं गाड़ी के। जज साहिबान इस बात की आशंका जताते हैं कि उन पर फायर किया गया, जान से मारने की कोशिश की गई। उसके बाद डीएम और एसएसपी मौके पर पहुंच जाते हैं और पूरा अमला जमला लेकर बाद में कानपुर से फॉरेंसिक टीम बुलाई जाती है और मामले की जांच शुरू कर दी जाती है। लेकिन बड़ा सवाल ये कि कौन था जो इस तरीके से इन जज साहिबान को मारना चाहता था, उनकी गाड़ी पे हमला करना चाहता है, किस तरीके की कानून व्यवस्था चल रही है उत्तर प्रदेश में कि यहाँ पे जज भी सुरक्षित नहीं है। मामला बहुत संगीन है। क्या भोंपू मीडिया के दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकार इस खबर को उठा पाएंगे? ये देखिएगा आप। पर dhaakad khabar ने आपके सामने खबर रख दी। अब अगली खबर का रुख कर लेते हैं। टीचर्स भर्ती मामले में दस फीसद सवर्णों को आरक्षण का लाभ नहीं दिया गया। मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंच गया। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी नोटिस तलब कर लिया योगी सरकार से, बताओ भाई दस फीसद जो पिछड़े सवर्ण हैं उनको आरक्षण क्यों नहीं दिया गया है। बता दें आपको पिछले साल ही मोदी सरकार ने जैसे ही वो राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में आ रही, उसके बाद उसने कहा कि साहब हम जो अति पिछड़े लोग हैं, सवर्ण जाति के, सवर्ण समाज के सामान्य कैटेगरी के लोग हैं, उनको हम दस फीसद आरक्षण देंगे। लेकिन यहाँ उनहत्तर हज़ार भर्ती निकली, आदित्यनाथ योगी के राज में बताया जा रहा है कि उनको दिया ही नहीं गया। उसके बाद वो पहुँच गए कोर्ट ये आरोप लगाते हुए। तो जस्टिस जे जे मुनीर की बेंच के सामने मामला पहुंचा। विनय कुमार पांडे हैं, उन समेत 22 लोगों ने एक पिटीशन दाखिल की है, उस पर सुनवाई की। सुनवाई करने के बाद कोर्ट ने 17 जुलाई की तारीख निर्धारित कर दी और कहा कि इस घोटाले से, इस भर्ती से जुड़े हुए जितने घोटालों की फाइलें उनके पास हैं, उनके सामने हैं, उनकी पिटीशन जिस पर वो सुनवाई कर रहे हैं उसमें भी पहले से 17 तारीख लगी हुई है, इससे भी उसी में डाल दीजिए, इसकी सुनवाई भी उसी दौरान होगी। तो है ना दिलचस्प खबर कि दस फीसद सवर्णों के आरक्षण का ढोल को पीटा गया, लेकिन अब उनहत्तर हज़ार नौकरियां निकली तो उनको आरक्षण नहीं दिया गया, ये आरोप लग रहा है। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। बड़ी दिलचस्प खबर है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। वैसे आप इस खबर को सुनने से पहले ये समझ लीजिए कि इस देश को चला कौन रहा है। इस देश को सिर्फ दो ही तो चीज़ें चला रही हैं, एक करीना और एक गांधी। गांधी मतलब नोट और करीना मतलब दारू। करीना दारू जानते हैं ना, गूगल कीजिएगा, नहीं जानते होंगे बहुत सारे लोग तो मिल जाएगी। तो करीना और गांधी से ये पूरा देश चल रहा है वर्तमान समय में। लेकिन अब एक नया अपडेट आ गया इस मामले में, कोरोना बियर की एंट्री हो गई है और कोरोना बियर के नाम पर कोरोना फैलाने का आरोप लगाया जा रहा है, कोरोना महामारी फैलाने का आरोप लगाया जा रहा है, उसको कोरोना महामारी बताया जा रहा है। तो कोरोना कंपनी जो है वो पहुंच गई है दिल्ली हाई कोर्ट। उसने कहा साहब सोशल मीडिया पे ऐसे ऐसे विज्ञापन चलाए जा रहे हैं हमारी कंपनी के खिलाफ, जबकि हम तो 180 देशों में बियर बेच रहे हैं, खूब लोगों को पिला रहे हैं, मस्ती से खूब लोग पी रहे हैं, लेकिन हमारी बियर को अब बताया जा रहा है कोरोना तो बाद में आया, हम तो कोरोना का नाम से, कोरोना उनकी बियर का नाम है कोरोना, तो कोरोना के नाम से हम तो पहले से बियर बेचते आ रहे हैं, लेकिन अब कोरोना आ गया तो हमारे नाम को लेकर कोरोना महामारी से जोड़ा जा रहा है और एक दूसरी कंपनी द्वारा हमें बदनाम करने की इस तरीके से कोशिश कर रही जा रही है, जिससे हमारी इमेज को काफ़ी नुकसान पहुंच रहा है। हाई कोर्ट ने कहा भाई ठीक है, मान लेते हैं थारी बात। राजीव शकधर जस्टिस थे, उन्होंने कहा ठीक है, फिलहाल इस पर रोक लगा दी जाए, ऐसा कोई विज्ञापन जारी ना किया जाए सोशल मीडिया पे। तो है ना, कोरोना बियर वालों को मुसीबत हो गई है कोरोना से। फिर मैं कहूँगा उत्तर प्रदेश से खबर आ रही है तो धांसू खबर आनी चाहिए। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर से उन्नाव के एक मामले को दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया। उन्नाव का जिक्र आते ही आपके सामने चेहरा उभर आएगा कुलदीप सिंह सेंगर का, जिस पर आरोप है एक लड़की के बलात्कार करने का, उसके परिवार पर हमला कराने का, परिजनों को मरवा देने का, पिता को थाने में और चाची को और चाची की बहन यानी कि मौसी को सड़क पर मरवा देने का। उस मामले में वो सजा पा चुका है। मामला हाई कोर्ट जाएगा, वहां से वो बरी होगा कि नहीं होगा हमें नहीं पता। और सज़ा पा जाने के बाद ही इस बलात्कारी और हत्यारे साबित हो चुके विधायक को बीजेपी ने पार्टी से निकाला था। तो उसी उन्नाव से खबर आ रही है तो खबर तो बड़ी हो जाती है। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने फिर से एक बार जैसे उन्नाव वाला कुलदीप सिंह सेंगर वाला मामला उठा के तीस हज़ारी कोर्ट भेज दिया था, वैसे इस मामले को भी तीस हज़ारी कोर्ट भेज दिया। क्यों भेजा और क्या मामला, ये थोड़ा सा समझ लीजिए।
बताया जा रहा है कि 2017 में ज्योति सिंह ज्योति सिंह नाम की एक लड़की की शादी हुई और 14 मई 2019 को गोली लगने से उसकी मौत हो गई। उसके परिवार का आरोप है कि शादी के बाद से ही ससुराल वाले 10 लाख रुपए की डिमांड और कार की डिमांड कर रहे थे। वो डिमांड जब उन्होंने पूरी नहीं की तो उन्होंने उनकी बेटी को मार दिया और इसको लेकर उन्होंने एफआईआर दर्ज करवा दी। एफआईआर दर्ज करवाने के बाद जो यूपी की पुलिस है भाई, वो तो कुछ भी कर सके, वो इस मामले को आत्महत्या दिखाने की कोशिशों में लगी हुई है। क्यों लगी है और इसके परिवार का क्या आरोप है वो भी थोड़ा सा समझ लीजिए। इनका कहना है कि जो लड़की के ससुराल वाले हैं, यानी कि ज्योति सिंह के जो ससुराल ये हैं, वो काफ़ी मजबूत हैं राजनीतिक रूप से। उनके आरोपियों में से एक का नाम है मन्नू सिंह चौहान, जो वहाँ का ब्लॉक प्रमुख है और कुलदीप सिंह सेंगर का करीबी है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी में उसकी बड़ी पहुँच है। उसके चलते जो पुलिस है वो ईमानदारी से काम नहीं कर रही है, जांच नहीं कर रही है, इसलिए इस मुकदमे को वहाँ से हटा के दिल्ली ट्रांसफ़र किया जाए। पीड़ित पिता राकेश सिंह की अपील को सुनते हुए सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस वी रामा सुब्रमण्यम ने गंभीरता से लिया और उन्नाव से हटा के इस मामले को दिल्ली की तीस हज़ारी कोर्ट में शिफ्ट कर दिया। भैया उन्नाव हल्का नहीं रह गया, उन्नाव का नाम तो बिल्कुल ही बदनाम करके धर दिया। अब अगली और आखिरी खबर का रुख कर लेते हैं। ये खबर हमारे पास नेपाल की सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। अभी आपको पता होगा नेपाल की पार्लियामेंट ने एक नया नक्शा पास किया है। उस नक्शे के तहत उन्हें बहुत सारे भारत के हिस्सों को अपना हिस्सा दिखा दिया। अब आजकल यही तो नौटंकी चल रही है, जब से नरेंद्र मोदी आए हैं तब से नेपाल का, पाकिस्तान का, बांग्लादेश का, भूटान का, चाइना का पड़ोसियों से ही तो विवाद हो रहे। संबंध किससे बना रहे? अमेरिका से दूर बैठे हुए, और अमेरिका के उस राष्ट्रपति से बना रहे जो अमरीकियों का भी नहीं है, जो सुबह क्या बोल रहे शाम को क्या बोल रहे। बी वन वीज़ा जो है, H B one B visa, उस पर उन्हें छः महीने के लिए रोक लगा दी और गलबगियाँ करने में कोई कमी नहीं है साहब, छः महीने के लिए रोक लगा दी उसने। उस खबर को एक्स्ट्रा आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। तो वो नक्शा पास आया जिस पर भारत सरकार ने कहा कि हम इस नक्शे को मानते नहीं हैं, अपने घर बैठ के कोई कैसा भी नक्शा बना ले। लेकिन अब नेपाल की सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दाखिल की गई, काफ़ी दिलचस्प है, तो मुझे लगा कि आपके सामने आना चाहिए। नेपाल बार एसोसिएशन के पूर्व उपाध्यक्ष जिनका नाम है हमारे पास सालिक राम जो हैं सापकोटा, उनके अलावा एक और जो हैं गीता शाह, और इसके अलावा सुहास विश्वकर्मा और नवल खड़गा, ये तमाम जो हैं एडवोकेट हैं, इनकी तरफ से सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल की गई है। जॉइंट पिटीशन इन्होंने दाखिल की है। इनका कहना है साहब नक्शा तो पास हो गया, लेकिन अब हमारी जो सीमाएं हैं वो भी सुरक्षित होनी चाहिए। तो वहाँ पे कांटेदार तार लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट नेपाल सरकार को एक आदेश जारी करे और नेपाल सरकार को उस आदेश में ये भी कहा जाए कि वो सीमा सुरक्षा संरक्षित करने के लिए कानून बनाए, एक्ट लाए और उसके बाद अपनी तमाम सीमाओं को सुरक्षित करे। बता दें आपको कौन कौन सा इलाका है। काला पानी का एक इलाका पड़ता है, लिपुलेख का एक इलाका पड़ता है, तीसरा जो है वो बताया जाता है लिम, लिम्पाधुरा लिम्पाधुरा जो है वो भी नेपाल ने अपने नक्शे में दिखा दिया है, जो पहले भारत के नक्शे में हिस्से में हुआ करता था। क्या बातचीत से किसी पड़ोसी से अच्छे ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश करेंगे, या ये ठीक उसी तरीके की सोच है कि पड़ोस में हिंदू मुसलमान रह रहे थे, छः साल से आने के बाद इन्होंने उनके बीच नफरत फैला दी और दूर बैठे हुए लोगों को कह रहे हैं कि देखो गुजराती तुम्हारा भाई है यूपी वाले का और कश्मीरी तुम्हारा भाई है यूपी वाले का, पड़ोसी को नहीं देख रहा है, वो दूर दूर को देख रहा है। ये इनका चरित्र है, इसलिए हर काम इनका इस तरीके का नज़र आता है। बने रहेगा dhaakad khabar के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।